नासा हिंदी न्यूज चैनल के नए वीडियो देखने के लिए लाइक कमेंट शेर और सबस्क्राइब करना न भूलें प्रिहस्परी ग्रह पर भेजना चाते हैं अपना नाम नासा दे रहा मौका फटाफट करना होगा ये काम नासा अपने एक मिशन योरोपा क्लिपर मिशन को लॉंच करने की तैयारी में है इस मिशन के तहट अंतरिक्ष में भेजा जाने वाला स्पेसक्राफ्ट 2.9 अरब किमी की यात्रा करेगा आप चाहे तो इस स्पेसक्राफ्ट पर अपना नाम लिखवा कर ब्रहस्पती तक भेज सकते हैं अंतरिक्ष तक सफर करना हर किसी के लिए मुम्किन नहीं लेकिन आप चाहे तो आपका नाम जरूर अंतरिक्ष तक पहुँच सकता है ये मौका आपको नासा देने जा रहा है दरसल नासा अपने एक मिशन योरोपा क्लिपर मिशन को लाँच करने की तयारी में है मिशन को अगले साल अक्टूबर दो हजार चॉबीस में लाँच किया जाएगा इस मिशन के लिए जिस स्पेसक्राफ्ट योरोपा क्लिपर स्पेसक्राफ्ट को ब्रिहस्पती तक भेजा जाएगा उस पर आप चाहे तो अपना नाम लिखवा सकते हैं ये यान 2.9 अरब किमी की यात्रा करेगा और इसके 2030 तक ब्रिहस्पती की कक्षा में प्रवेश करने की उमीद है डॉट नासा ने इंस्टाग्राम पर पोस्ट कर दी जानकारी मिशन के बारे में नासा ने इंस्टाग्राम पर जानकारी शेर की है नासा ने लोगों से मिशन का हिस्सा बनने की अपील करते हुए इंस्टाग्राम पर पोस्ट किया लास्ट मिनट गिफ्ट चाहिए तो अपना नाम यूरोपा क्लिपर अंतरिक्षियान पर अंकित करे हम अपने यूरोपा क्लिपर अंतरिक शियान पर नाम डाल रहे हैं जो 1.8 अरब मील, 2.9 अरब किमी की यात्रा करेगा स्पैसक्राफ्ट पर अपना नाम अंकित करके आप भी इस मिशन का हिस्सा बन सकते हैं नाम भेजने की आखिरी तारीक 31 दिसंबर प्रोजेक्ट का नाम मैसेज इन अ बॉटल है नाम भेजना बहुत आसान है आपको बस इस लिंक पर क्लिक करना होगा लिंक पर क्लिक करने के बाद आपको नाम, इमेल अड्रेस, देश का नाम और पिन कोड सिलेक्ट करना होगा ब्रहस्पती ग्रह के लिए रवाना होने वाले स्पैसक्राफ्ट में अमेरिकी कवी एडा लिमोन की एक कविता भी लिखी होगी उसका टाइटल है इनप्रेस ओफ मिस्ट्री, अपोवंग फो योरोपा डॉट मिशन के बारे में भी जानिये, मिशन के बारे में जानकारी देते हुए नासा ने अपने पोस्ट में बताया है कि योरोपा क्लिपर मिशन ब्रहसपती के समुद्री चंद्रमा का अध्ययन करने के लिए है वैग्यानिकों का मानना योरोपा की लगातार बदलती बरफीली परत के नीचे एक विशाल खारे पानी का महासागर है जिसमें परत्वी के महासागरों की तुल्ना में लगभग दोगुना पानी है कम ऑक्सिजन वाले वातावर्ण और प्रचुर पानी के साथ योरोपा को जीवन की खोज के लिए हमारे सौर मंडल में सबसे अच्छे स्थानों में से एक माना जाता है इस मिशन के जरीए नासा जीवन के प्रमुख तत्वों की खोज करेगा